स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में। तो फाइनली class 12th computer science का मॉडल सेट जारी कर दिया गया है, ठीक है। जैसे कि आप लोग को अदर सब्जेक्ट का मॉडल सेट मिला, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, ये सब का मॉडल सेट जारी कर दिया गया है कब का, ठीक है। बट अब जो आप लोग को मॉडल सेट आया computer science का, ये आप लोग को जैक द्वारा नहीं आया, मैं पहले बता देता हूँ, ठीक है। ये जैक द्वारा मॉडल सेट जारी नहीं किया गया है, क्योंकि क्लास 12th या क्लास इलेवेंथ हो, कहीं भी जैक द्वारा आप लोग को computer science का मॉडल सेट जारी नहीं किया जाता है, ठीक है। तो मैं आप लोग को जैसे जैक द्वारा मॉडल सेट जारी किया जाता है वैसे ही आप लोग को हम आप लोग के लिए मॉडल सेट बनाए, ठीक है। अदर सब्जेक्ट का मॉडल सेट देखते हुए उसी वे में आप लोग को computer science का मॉडल सेट बनाया गया है और 100% इसी वे में, इसी फॉर्मेट में आप लोग को क्या पूछेगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, ठीक। और ये जो आप लोग को मॉडल सेट है मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडल सेट है, क्योंकि इससे आप लोगों को पूरा एग्जाम का पैटर्न ही समझ में आ जाएगा, उसके लिए आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। देखिए आप लोग को यहाँ पे जो मॉडल सेट दिख रहा है ये आप लोगों को computer science का दिख रहा है, ठीक है। हम आप लोग को पहले ही बता चुके हैं कि जैक द्वारा computer science का मॉडल सेट जारी नहीं होता है, क्योंकि जैक में उतना computer science का टीचर ही नहीं है, ठीक है, जो computer science का मॉडल सेट बना पाए। तो मैं अपने से आप लोगों को क्या किया हूँ, मॉडल सेट प्रोवाइड कराया हूँ, ठीक है। देखिए क्लास 12th का है computer science का, टाइम आप लोग को कितना मिलेगा, 3 आवर्स मिलेगा, मतलब कि 3 घंटा मिलेगा। टोटल हम लोग को नंबर कितना मिलेगा, 70, मतलब कि हमारा जो एग्जाम होगा 70 नंबर का एग्जाम होगा, ठीक है। और सभी प्रश्न जो है हमारा अनिवार्य है, सभी हमारा क्या है, अनिवार्य है। देखिए आप लोग को क्या लिखा हुआ है, कुछ आप लोग को जानकारी यहाँ पे लिखा हुआ है। कुल प्रश्न हमारा कितना होगा, 48 होगा, 48 होगा, ठीक है। हाँ, उसका बाद देखिए 1 से 25 तक का जो क्वेश्चन है वो हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव है, एमसीक्यू क्वेश्चन है, ठीक है। एक क्वेश्चन के लिए एक अंक आप लोग को मिलेगा, इसमें हम लोग को 4 क्या मिलेगा, ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला जो हमारा 26 से 34 तक का जो क्वेश्चन है हम लोग का, वो हमारा क्या अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, मतलब कि हम लोग को क्या, इसमें हम लोग को टोटल 9 क्वेश्चन मिलेगा, इसमें से हम लोग को कितना बनाना है, 7 बनाना है। और हर एक क्वेश्चन का अंक हमारा कितना निर्धारित किया गया है, 1 नंबर मिलेगा, ठीक है। मतलब कि अति लघु उत्तरीय वाला क्वेश्चन जो है वो हर एक क्वेश्चन का 1 नंबर मिलेगा और हम लोग को 7 क्वेश्चन बनाना है, मतलब कि 7 नंबर यहां से मिलेगा, ठीक है। और टोटल, अ, क्वेश्चन की संख्या हमारा कितनी होगी, 9 होगी, ठीक है। मतलब कि 2 क्वेश्चन आप लोग को एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, किसके लिए, आप लोग को ऑफर के लिए, ठीक है। अगला देखिए हमारा जो 35 से 42 नंबर तक जो क्वेश्चन हमारा होगा वो हमारा होगा क्या, लघु उत्तरीय प्रश्न होगा। इसमें भी हमारा टोटल कितना होगा, इसमें भी 9 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से हम लोग को 6 क्वेश्चन बनाना होगा और हमारा एक क्वेश्चन का एक क्वेश्चन से हम लोग को कितना मिलेगा, तीन नंबर मिलेगा, ठीक है। और मैं आप लोग को जानकारी के लिए बता देता हूं कि देखिए आप लोग को टोटल नौ क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इनमें से आप लोग को यही क्वेश्चन आप लोग को बनाना है, ठीक है। देखिए दो क्वेश्चन जो है आप लोग को ऑफर में मिल रहा है, मतलब कि आप लोग का चांस मिल रहा है भाई, ठीक है। और मैं आप लोग को सारा क्वेश्चन करवाऊंगा, उसके लिए टेंशन है, इतना प्रिपेयर आप लोग को कर दूंगा कि आप लोग 90 से प्लस स्कोर करेंगे, ठीक है। बट मैं जितना आप लोग को बोल रहा हूं उतना ही पढ़ना है। अब जो सीरीज हम लोग को आएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीआई क्वेश्चन आएगा, सब्जेक्टिव विथ ऑब्जेक्टिव, क्लियर। उसका बाद देखिए, उसका बाद जो हमारा क्वेश्चन है पांच नंबर के लिए, मतलब कि जो हमारा कितना होगा, जो हमारा 43 से 48 नंबर तक जो क्वेश्चन हमारा है वो क्या है हमारा, वो हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है। और हम ये क्वेश्चन के लिए पांच नंबर आप लोग को मिलेगा और इसमें भी हम लोग को छह क्वेश्चन दिया रहेगा, ठीक है। छह क्वेश्चन है, इनमें से भी हम लोग को चार ही क्वेश्चन बनाना है, मतलब कि आप लोग को ऑफर यहां पर भी है, ठीक है। दो क्वेश्चन का ऑफर यहां पर भी दे रहा है। और पांच वाला क्वेश्चन जो है ना, पांच नंबर का क्वेश्चन, आप लोग निफिक्र रहिए, ठीक है। आप लोग को डायरेक्ट पूरा फॉर्मेट ही बता दूंगा, आज मैं आप लोग को बताऊंगा, टेंशन नहीं लेना। बट आज तो मैं आप लोग को ऑब्जेक्टिव बता रहा हूं, ठीक है। कल का वीडियो में आप लोग को हम पूरा फॉर्मेट बताएंगे, क्लियर हो जाएगा। पांच नंबर के लिए आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। हम जो क्वेश्चन बोलेंगे वही आएगा, उससे ज्यादा नहीं आप लोग को पढ़ना है, क्लियर। तो इतना आप लोग को इंफॉर्मेशन समझ में आ गया है कि नहीं आया, बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग का क्वेश्चन, क्वेश्चन कैसे पूछेगा। पहला क्वेश्चन क्या हमारा मॉडल सेट का पहला क्वेश्चन बोल रहा है C plus plus and extension to खाली जगह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो सी प्लस प्लस जो है वो किससे मिलकर के बना है, हम कल भी इस क्वेश्चन को करवाए हैं। तो सी प्लस प्लस जो है वो दो लैंग्वेज से मिलकर के बना है, एक बनता है सी लैंग्वेज से, एक बनता है सिमुलस सिक्सटी सेवन लैंग्वेज से। समझ में आ गया। तो आप लोग को ऑप्शन में देखना है हमारा सी लैंग्वेज कहाँ दिख रहा है, हमारा C language option number third में दिख रहा है, ठीक है। मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, क्लियर। हम कल भी ये क्वेश्चन करवाए थे, अगर आप लोग पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग जाइए पिछला वीडियो देखिए, और मैं आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्लेलिस्ट बनाया हुआ हूं, ठीक है। आप लोग जाइए हर एक वीडियो को देखिए, आप लोग पूरे तरीके से प्रिपेयर हो जाइएगा, ठीक है। बहुत ज्यादा क्वेश्चन हम करवा चुके हैं ऑब्जेक्टिव, अब सब्जेक्टिव का सीरीज आएगा, क्लियर। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, in C plus plus programming array index in always started with. तो ये भी क्वेश्चन हमारा कल करवाया गया है, ठीक है। ये जो हमारा मॉडल सेट है, देखिए हम ये सब सारा क्वेश्चन करवाए हैं, एक भी क्वेश्चन बिना आप लोग को बताया नहीं आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एरे जो है स्टार्ट होता है कहां से, जीरो से स्टार्ट होता है। मालूम है आप लोग को अंत कहां से होता है, एन माइनस वन से होता है। अगर यहाँ पे एंड पूछता तब क्या हम लोग आंसर लगाते, एन माइनस वन लगाते, ठीक है। आप लोग को यहाँ पे मॉडल सेट में क्या पूछा है, आप लोग को मॉडल सेट में स्टार्टेड फॉर्म पूछा है, तो हम इसका आंसर क्या लगाए, जीरो लगाए। अगर यहाँ पे एंड आप लोग को पूछ दे फाइनल में तो आप लोग को क्या करना है, एन माइनस वन में लगाना है, क्लियर। अगला देखिए, अगला question third number, the keyword used to डिफाइन स्ट्रक्चर, तो स्ट्रक्चर का कीवर्ड क्या होता है आप लोगों को मालूम है, स्ट्रक्ट होता है। तो देखिए आप लोगों को option number C, option number third में क्या दिख रहा है, स्ट्रक्ट, मतलब कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। क्लियर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन 4 नंबर बोल रहा है कि which of the following approach is adapted by C plus plus. तो सी प्लस प्लस जो है वो काम करता है बॉटम टू अप करता है, नीचे से ऊपर की ओर करता है। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर ये में ही दिख रहा है, ऑप्शन नंबर 1 में दिख रहा है बॉटम टू अप। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला 5 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये टोकन इज, हम इसको 10 बार से प्लस ये क्वेश्चन को हम करवा चुके हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, ये टोकन क्या होता है, ये स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल यूनिट है, मतलब कि वह छोटा से छोटा इकाई जिसको हम और तोड़ मरोड़ नहीं सकते और उसको बांट नहीं सकते, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, टोकन बोलते हैं। इसका राइट आंसर आप लोगों को कहाँ दिख रहा है, थर्ड नंबर में दिख रहा है, smallest unit of program. Clear. अगला 6 number question, while loop check the condition on. तो आप लोग यहाँ पे देखिए वाइल लूप का बात कर रहा है, ठीक है। तो ये जो कंडीशन चेक करता है, आप लोग बताइए कि टॉप करता है या फिर मिडिल में करता है या फिर बॉटम में करता है या फिर ऑल ऑफ दी, मतलब सभी करता है, ठीक है। तो देखिए ये जो हमारा है वाइल लूप जो है, वो वाइल लूप जो है कंडीशन हमारा जो चेक करता है ना वो टॉप में करता है, मतलब कि ऊपर में करता है। इसका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ही हो जाएगा। अगला देखिए 7 नंबर, सी आउट is an. तो सी आउट हम आप लोग को बहुत बार ये क्वेश्चन करवाए, कल भी करवाया, ठीक है। तो सी आउट क्या हमारा ऑब्जेक्ट है, अगर यहाँ पे सीन रहता तो हम लोग क्या करते हैं, इसको भी हम लोग ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। अगर ये दोनों मिला देता, सी आउट और सीन दोनों अगर आप लोगों को मिला करके आंसर मतलब पूछे तो भी आप लोगों को क्या करना, ऑब्जेक्ट ही लगाना है। क्लियर, मतलब कि इसका right answer option number third. अगला क्वेश्चन देखिए 8 number, in object oriented programming by wrapping of characteristic and हाँ behaviour into one unit is known as. तो इसी का यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा हुआ है, बताइए किसका स्टेटमेंट है, किसका परिभाषा है। तो ये हम चैप्टर में पढ़ा है डेटा इनकैप्सुलेशन। इसका राइट आंसर क्या होगा, option number second, data encapsulation. Clear. अगला देखिए 9 number question, which of the following is not member of class. Class का मेंबर कौन नहीं है, इसको भी हम लोग 5 बार से ज्यादा ये क्वेश्चन को कर चुके हैं, ठीक है। तो क्लास का मेंबर कौन नहीं है आप लोग देखिए, तो ये फ-, जो फ्रेंड फंक्शन जो दिख रहा है ना, ये क्लास का मेंबर नहीं है, बट यहाँ पे स्टैटिक है, कॉन-, कॉन्स्ट है और वर्चुअल भी है, ठीक है, बट यहाँ पे फ्रेंड नहीं है। अगला, अगला देखिए यहाँ पे 10 नंबर, असाइनमेंट ऑपरेटर इज, कल भी ये क्वेश्चन को देखे थे। असाइनमेंट ऑपरेटर किसको बोलते हैं, देखिए आप लोग को ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, जो इक्वल टू दिख रहा है ना, इसी को असाइनमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। इसका नाम जो है असाइन साइन नाम है, क्या है, असाइन साइन इसका नाम है। क्लियर, इसको इक्वल टू computer science में नहीं बोलेंगे। अगला देखिए 11 number, what will be the output of following condition statement. हमारा स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसमें हम लोग को क्या करना है, आउटपुट निकालना है, आंसर निकालना है। हम आप लोग को बहुत बार ये क्वेश्चन करवा चुके हैं, ठीक है, कि ऐसा क्वेश्चन अगर आप लोग का रहेगा तो ऐसा क्वेश्चन के लिए हम लोग को ऑप्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ दो ही रहेगा, ठीक है, मतलब 4 ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, बट आप लोग को समझना है ये क्वेश्चन जो है वो 2 ऑप्शन के साथ है। कौन कौन है, एक 15 है और एक 16 है, मतलब कि आंसर जो आएगा 15 आएगा या फिर 16 आएगा।
ठीक है, तो आंसर को कैसे चूज करेंगे, तो आंसर को चूज करेंगे जो हमारा कंडीशन दिया हुआ है इसके हिसाब से आंसर को चूज करेंगे। ठीक है, तो कंडीशन क्या दिया हुआ है, कंडीशन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, 15 ग्रेटर देन इक्वल टू दिया हुआ है, मतलब कि 15 जो है 15 से बड़ा है और बराबर है। क्या ये कंडीशन सही है? तो आप लोग बोलिएगा कि ये कंडीशन बिल्कुल सक्सेसफुल है, मतलब कि आप लोग 15 जो है 15 का बराबर है, ठीक है, बड़ा नहीं है बट है, क्या है, बराबर है। तो हम हमारा आंसर क्या आएगा, ट्रू आएगा। तो ट्रू हम लोग बताइए कि ये दोनों वैल्यू में ट्रू किसको बोलते हैं, आप लोग को मालूम है इधर वाला को हम लोग ट्रू बोलते हैं, इधर वाला को क्या बोलते हैं हम लोग, फॉल्स बोलते हैं। तो इधर वाला का वैल्यू हमारा क्या है, 15 है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, इस क्वेश्चन के लिए 15 आएगा। ठीक है, अगर यहाँ पे दूसरा चीज आप लोग को लिखा हुआ रह सकता है, कोई नाम भी लिखा हुआ रख सकता है, कोई मतलब कि कोई वैल्यू भी रहेगा तो आप लोग को वही लिखना है। ठीक है, बट ये जो आप लोगों का कॉलन का चिन्ह है ना, यही बांटता है, ये हमारा ट्रू वाला हो जाएगा, ये हमारा फॉल्स वाला होगा। यहाँ आप लोग को कुछ भी लिखा रह सकता है, उसके लिए टेंशन नहीं लेना। ठीक है, आपको यहाँ पे जो लिखा हुआ रहेगा वही इसका राइट आंसर होगा। क्लियर, तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा 15। क्लियर, अब 12 नंबर क्वेश्चन देखिए, 12 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, instance of class is called. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। मतलब कि हम लोग क्लास में जो इंस्टेंस हम लोग पढ़े हैं उसी को हम लोग ऑब्जेक्ट बोलते हैं, बोलते हैं कि नहीं, बिल्कुल बोलते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 2। अगला क्वेश्चन देखिए 13 नंबर, 13 नंबर क्वेश्चन देखिए आप लोग को जो दिया हुआ है ना, ये इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला क्वेश्चन दिया हुआ है, मतलब कि ये आप लोग को फिक्स क्वेश्चन समझ लेना है, ऐसा क्वेश्चन आप लोग को फिक्स समझ लेना है। देखिए हम लोग को यहाँ पे y बराबर कितना दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, हम लोग को इसमें पुट करना है। ठीक है, मतलब कि एक्सप्रेशन जो दिया हुआ है हमारा क्या दिया हुआ है, plus plus y plus two y, मतलब कि देखिए plus plus y plus two y दिया हुआ है। ठीक है, और हम लोग को यहाँ पे y बराबर कितना दिया हुआ है, 6 दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे y बराबर 6 हम लोग पुट कर दिए। ठीक है, अब इंटू का चिन्ह है तो यहाँ पे इंटू लगा के 2 कर दिए। ठीक है, उसके बाद प्लस का चिन्ह है प्लस लगा दिए, उसके बाद प्लस प्लस y है, देखिए यहाँ पे प्लस प्लस y है, मतलब आप लोग जानते हैं एक क्या करेगा, ये जोड़ेगा किसमें, y का जो हमारा संख्या है, y का जो हमारा वैल्यू है उसको, उससे आप लोग को एक जोड़ेगा। Y का वैल्यू कितना है, 6 है, मतलब एक और जोड़ेगा कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। तो बहुत बच्चे क्या करेंगे, अभी इसको गुना करके और प्लस कर देंगे, आंसर क्या कर देंगे, गलत कर देंगे। ठीक है, हम आप लोग को चैप्टर पढ़ाए इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला क्वेश्चन में, जब हमारा यहाँ पे प्लस माइनस गुना भागा अगर रहेगा तो जो हमारा लास्ट में वैल्यू आएगा वो हमारा कहाँ चला जाएगा, यहाँ वाला भी हमारा क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, 7 हो जाएगा। जो y का वैल्यू यहाँ पे आया वो y का वैल्यू यहाँ पे पुट करना होगा। इतना मालूम है आप लोग को, हम चैप्टर में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाए, ठीक है। अगर आप लोग चैप्टर को नहीं पढ़े ना तो कम से कम ये जो आप लोग को चैप्टर है इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला, कम से कम इसको जरूर आप लोग पढ़िए।
क्लियर, तभी क्वेश्चन को आप बना पाइएगा, बिल्कुल आप लोग बना पाइएगा, ठीक है। अगर आप लोग नहीं चैप्टर को देखेंगे तो बिल्कुल नहीं बनेगा, मतलब कॉन्सेप्ट ही आप लोग को क्लियर नहीं रहेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सात है तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, पुट कर काट करके हम लोग यहाँ पे सात कर देंगे, ठीक है। मतलब कि ये हमारा जो बन गया सात बन गया, तो सात इंटू टू कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, और चौदह प्लस सात कितना हो जाएगा, आप लोगों को मालूम है कितना होगा, इक्कीस होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर टू हो गया, क्या, इक्कीस। क्लियर, कैसे एक्सप्रेशन बन रहा है, आंसर क्लियर है कि नहीं, बिल्कुल क्लियर है भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए चौदह नंबर, अगला क्वेश्चन चौदह नंबर बोल रहा है in C plus plus programming क्या बोल रहा है, S T R C A T, जो ये फंक्शन दिया हुआ है इसका यूज हम लोग किसके लिए करते हैं। कल का क्वेश्चन है भाई, कल का क्वेश्चन हम करवाए हैं, इस तरह का हम लोग चार पांच क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है। हम आप लोग को बताएं कि ये फिक्स क्वेश्चन है, मतलब कि चार पांच क्वेश्चन जो हम कल करवाए ना उसी से आप लोग को देखिए यहां पर भी पूछ लिया है, मतलब कि आप लोग को बोर्ड एग्जाम में भी हंड्रेड परसेंट रहेगा, ठीक है, निफिक्र रहिए आप लोग। और आप लोग को क्या करना है, बनाना है, मतलब कि समझना है, क्लियर। देखिए आप लोग इसका राइट आंसर बता दीजिए क्या होगा। हम आप लोग को कॉन्सेप्ट बताएं कि एस टी आर जहां रहेगा आप लोग को समझ लेना है कि स्ट्रिंग इसमें रहेगा, ठीक है। एस टी आर मतलब स्ट्रिंग और सी ए टी का मतलब क्या हो जाएगा, कनकेटिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप लोग को ऑप्शन नंबर फोर में मिल रहा है क्या, कनकेटिनेटिंग टू स्ट्रिंग, मतलब कि दो स्ट्रिंग के बीच में क्या करेगा ये, कनकेटिनेटिंग करेगा, क्लियर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए पंद्रह number, the operation of processing each element in the list is known as. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर आप लोग को ऑप्शन नंबर फोर में दिख रहा है क्या, ट्रावर्सल, इसका right answer option number four. अगला देखिए, अगला सोलह नंबर क्या बोल रहा है, ये line of people waiting for their turn is what of the example of, मतलब कि आप लोग को जब हम चैप्टर पढ़ा रहे थे तो सबसे लास्ट जो हमारा वीडियो है, चैप्टर हम लोग कब का खत्म कर चुके हैं मालूम है ना, तो उसका सबसे लास्ट वीडियो जो है हम लोग क्या पढ़े हैं, क्विज पढ़े हैं, ठीक है। तो उसमें हम आप लोग को बताए थे, क्लियर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा क्विज। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, द ऑर्डर ऑफ एवोल्यूशन। देखिए ऑर्डर वाला आप लोग को यहाँ पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, हम लोग का एक्सप्रेशन दिया हुआ है, इनमें से आप लोग को बताना है ऑर्डर कौन सही है। हम आप लोग को चैप्टर पढ़ा रहे थे उस समय भी आप लोग को हम बताए हैं कि हंड्रेड परसेंट आप लोग को ऐसा क्वेश्चन रहेगा, फिक्स रहेगा, ठीक है। तो आप लोग बता दीजिए कि नोट में हम लोग क्या लिखे थे, हम नोट करके कुछ चीज लिखे थे, आप लोग को मालूम है ना हम क्या लिखे थे, हम आप लोग को लिखे थे क्या, आप लोगों को मालूम है। तो वो नोट्स जो हम लिखे थे ना, एक बार आप लोग कमेंट कर दीजिए, ठीक है। हम देख लेते हैं, इसी से पता चल जाता है कि आप लोग चैप्टर को पढ़े हैं, आप लोग अच्छे तरीके से पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं, कौन कौन न्यू student है, इससे पता चल जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग पढ़े हैं चैप्टर को तो नोट में हम लोग क्या क्या लिखे हैं आप लोग एक बार उसको बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और सब student को बताना है जो जो वीडियो देख चुके हैं, क्लियर। देखिए हमारा क्या होगा, देखिए हमारा जो दिया हुआ है एक्सप्रेशन, इन्हीं में से हम लोग को छांटना है क्या, कि देखिए हमारा ऑर्डर क्या है, पहला हमारा दिया हुआ है मल्टीप्लाई, उसके बाद डिवाइड दिया हुआ है, माइनस दिया हुआ है, प्लस दिया हुआ है। तो आप लोग को मालूम है कि सबसे फर्स्ट काम किसका होता है, इस इन में से, इन क्वेश्चन के में से सबसे फर्स्ट काम किसका होगा, हमारा होगा मल्टीप्लाई वाला होगा, ठीक है। उसके बाद किसका होगा, उसका बाद डिवाइड वाला होगा, उसके बाद क्या होगा कि उसके बाद माइनस होगा, उसका बाद प्लस होगा। जिस तरह से यहाँ दिया हुआ है उसी तरह से इसका राइट आंसर आया है। बट, बट ये ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि जो हम लोग हर एक क्वेश्चन में ऐसा नहीं रहेगा, जो क्वेश्चन में दिया रहेगा बस चिन्ह को उतार देना ऐसा नहीं है, बस, बस ये क्वेश्चन के लिए ऐसा है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन ही वैसा है, वैसा ही बनने वाला क्वेश्चन है। हम आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से चैप्टर को पढ़ाया है, हम यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करना चाहते हैं। अगर आप लोग को पढ़ना है तो आप लोग जाइए, आप लोग पढ़ लीजिए, वहाँ पे आप लोग को प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग पढ़ सकते हैं, क्लियर। और आप लोग को पढ़ना ही होगा तभी आप लोग को समझ में आएगा, ऐसा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेगा, ठीक है। अगला देखिए अठारह नंबर, क्विज वर्क है। क्विज जो काम करता है किसमें करता है, फीफो में करता है, मतलब कि first input first output, clear है कि नहीं। बहुत लोग क्या करेंगे, लिफो मार देंगे, बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्विज जो है वो क्या करता था, फीफो करता था, ठीक है। और लिफो कौन करता था, आप लोगों को मालूम है, स्टैक करता था। इसका right answer option number C हो जाएगा, फीफो हो जाएगा, ठीक है। ये जो हम लोग क्विज बात कर रहे हैं ना, क्विज का, ये हम लोग चैप्टर टेन में पढ़े हैं, इतना तो मालूम है ना, लिंकेड लिस्ट स्टैक क्विज है कि नहीं, तो इसी में हम लोग क्विज पढ़े हैं, ठीक है। आप लोग जाइए सर्च कीजिए या फिर आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए और चैप्टर टेन को आप लोग पढ़ लीजिए, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगला देखिए उन्नीस number, insertion is fulfil list is known as. तो इंसर्शन जो है वो क्या करेगा, ओवरफ्लो, मतलब कि जो फुलफिल कर रहा है ना वो ओवरफ्लो कर, इसका right answer option number A हो जाएगा, ओवरफ्लो। अगला देखिए, अगला देखिए बीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the element are insertion is squeeze from the end code. इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, रेयर, क्लियर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the term, the terms tuple refer as. तो हम आप लोग को पढ़ा रहे थे टपल, एट्रीब्यूट, ये सब हम पढ़ाए कि नहीं। तो टपल किसको बोलते हैं हम लोग, हम लोग किसको बोलते हैं, रो को बोलते हैं। एट्रीब्यूट किसको बोलते हैं, कॉलम को बोलते हैं। तो आप लोग को मालूम है यहाँ पे टपल पूछा हुआ है, ठीक है। आप लोग को क्या, क्या पूछ सकता है, वो एट्रीब्यूट भी पूछ सकता है, ठीक है। तो ये जो मॉडल सेट है ना, ये मॉडल सेट हमारे द्वारा बनाया गया है, तो ये जैक द्वारा नहीं बनाया गया है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से पूछ सकता है, ऐसा नहीं है कि जो मॉडल सेट में क्वेश्चन है ये पूछेगा नहीं। ये आप लोग यहां से मुझे लगता है दस क्वेश्चन यहां से फिक्स रहेगा, ठीक है। तो आप लोग अच्छे तरीके से कर लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, ये Boolean expression that always result in false is called. तो बुलियन एक्सप्रेशन जो है वो अगर हमारा फॉल्स रिजल्ट दे रहा है ना, तो उसी को हम लोग फैलेसी बोलेंगे, ठीक है। इसका right answer option number A. अगला क्वेश्चन में देखिए आप लोग को पूछा हुआ है क्या, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ स्टेट। तो आप लोग को हम लो जो है, लो वाला क्वेश्चन जो है आप लोग को हम ग्राफ बना करके, चार्ट बना करके जितना प्रकार का लो होता है जो पूछा जाता है हम आप लोग को बनवाए हैं, कहां पे चैप्टर पढ़ा रहे थे उस टाइम, ठीक है।
अगर आप लोग अभी तक वो लो को नहीं लिखे हुए ना तो आप लोग बहुत बड़ा गलती कर रहे हैं। जब हम पढ़ा रहे थे वो चैप्टर, तब भी आप लोग को हम बता दिया कि एक से दो क्वेश्चन आप लोग को एमसीक्यू में ये पूछता ही पूछता है। तो देखिए आप लोग को यहाँ पे पूछ दिया है, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा, क्या होगा कि बोर्ड एग्जाम में अगर आप लोग को दो क्वेश्चन दे दे तो आप लोग क्या कीजिएगा। इसीलिए आप लोग क्या करेंगे, एक बार वो लोज को आप लोग पढ़ लेना है। लो को जो है ना, बहुत सारा हम ग्यारह लो बताए हैं, वो लो को आप लोग पढ़ लीजिए, उनमें से आप लोग को एक लो क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव लो है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव लो किसको बोलते हैं वो आप लोग यहाँ पे देखिए, ठीक है। आप लोग को तो हम रटवा चुके हैं, हम बनवा भी चुके हैं कॉपी में, आप लोग बनाए भी हैं, ठीक है। तो आप लोग बताइए ऑप्शन नंबर कौन सही होगा, डिस्ट्रीब्यूटिव लो किसको बोलेंगे। तो आप लोगों को मालूम है ऑप्शन नंबर सी जो दिख रहा है क्या, x प्लस वाई जेड बराबर x plus y x plus z, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बोलेंगे। क्लियर हो गया। अगला देखिए, अब यहाँ पे देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पूछ लिया है। अगर आप लोग को किस्मत खराब रहे तो दूसरा क्वेश्चन अगर पूछ दे, कोई अदर्स लॉ जो है उसको पूछ दे, तब आप लोग क्या कीजिएगा, इसीलिए आप लोग वो लोज को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला देखिए 24 number, how many layers are there in T C P I P, जिसको हम लोग I P बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो मॉडल है हमारा, ये कितना लेयर में होता है, तो ये हमारा चार लेयर में होता है, ठीक है। टीसीपी जो है वो चार लेयर में होता है, आप लोग याद कर लीजिए, क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए, और लास्ट क्वेश्चन आप लोग को इस मॉडल सेट का, ठीक है। आप लोग को मालूम है 25 तक हम लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग को 25 तक ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना है, क्लियर। ये क्वेश्चन क्या हो रहा है, ये small file that web server that store your machine, जो हमारा मशीन है, जो हमारा computer है, वेब सर्वर को कैसे स्टोर करता है एक फाइल में, छोटा सा फाइल में, तो वो हमारा क्या ऑप्शन नंबर डी कुकीज, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखें, यहाँ पे हमारा वेरी शॉर्ट, हम लोग को लॉन्ग शॉर्ट सारा आप लोग को मिलेगा। ये सब हम लोग क्या करेंगे कल का वीडियो में देखेंगे, ठीक है। आज का वीडियो में हम लोग क्या देखे, टोटल एमसीक्यू क्वेश्चन देखे, टोटल 25 क्वेश्चन हम लोग देखे, मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन देखे, ठीक है। यहां से आप लोगों को डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि ये जैक द्वारा मॉडल सेट जारी नहीं किया गया है, मतलब कि ये हमारे द्वारा बनाया गया है, ठीक है। तो आप लोग को यहां से हंड्रेड परसेंट रहेगा। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।